आ, शकील, तो क्या शब्बत खत्म हो गया है सर? शकील, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। शब्बत का मतलब क्या है? शब्बत का मतलब होता है आराम। तो आप मुझे पूछ रहे तो क्या आराम खत्म हो गया है? नहीं, आराम जो है हमें Yeshumasih में मिल गया। पुराने नियम में लोग उस आराम के लिए तरस रहे थे। अगर आप निर्गमन में और व्यवस्था विवरण में जाते हैं, प्रभु इसराइल को ले, इसराइल के लोगों को देखकर ये कहते हैं कि जैसे तुम्हारे पिता ने छह दिन में आसमा, आसमान जमीन सब बनाए और सातवां दिन आराम किया, वैसे आराम को मैं तुम्हें दे रहा हूं, क्योंकि तुम्हें मिस्र देश की गुलामी से मैंने बाहर लाया है। तो परमेश्वर जो है वो आराम के बारे में बात कर रहे थे जो आदम और हवा पाप करके खोने से पहले आराम में थे। वो आराम का एक एक साया था शब्बत। लेकिन जब नए नियम में आते हैं, नए नियम में आने के बाद वो साया चला गया, ओरिजिनल आ गया। इसलिए Yeshumasih कहते हैं, बोझ से दबे हुए लोगों तुम मेरे पास आओ, मैं तुम्हें विश्रांति दूंगा। और वो कहते हैं कि शब्बत का परमेश्वर मैं हूं। मतलब क्या है पता है, लोग कहते हैं कि शब्बत का परमेश्वर मैं हूं, बस वो दिन के बारे में। नहीं नहीं, Yeshumasih कह रहे हैं वो आराम, वो शब्बत का जो मतलब है आराम, वो आराम का अर्थ मैं हूं। अगर आपने Yeshumasih को स्वीकार किया, आप जिस दिन से Yeshumasih को स्वीकार किए उस दिन से लेकर आज तक और दुनिया समाप्त होने के तक और उसके बाद भी आप शब्बत में ही हैं। <laughs> तो रोज शब्बत में ही हैं आप, तो चिंता नहीं करना है आपको।